Hello Student इस वीडियो में हम सीखेंगे पत्र लेखन अर्थात पत्र कैसे लिखा जाता है पत्र में क्या क्या लिखा जाता है और पत्र लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो इस वीडियो को लाज्ट तक देखते रहे हैं बोर्ड परिच्छा के बच्चे हैं तो यह आपके बोर्ड एक्जाम में 6 मार्क का पूछा जाता है तो student हम एक topic पर पत्र लिखकर यहाँ पर सीखेंगे जैसे हमारा topic क्या है बच्चों यहाँ पर देखें हिंदी में यह आपके पूछा जाता है पत्र लेखन और आपको पत्र लेखन जो है student यह कहीं भी आपको काम आ सकता है अगर आप सीखेंगे तो ठीक है देखें question क्या है बच्चों हम जिस पर पत्र इस वीडियो में लिखेंगे अपने गाओं नगर मुहले में फैली गंदगी की सफाई कराने है तो नगर पाली का अध्यच को एक सिकायती पत्र लिखें यानि कि आपके अपने गाओं भी आ सकता है अपने नगर में भी आ सकता है ठीक है में जो फैली गंदगी है उसकी सफाई कराने है तो आपको स्वास्त्य अधिकारी को एक सिकायती पत्र लिखना है, सिकायत करना है कि हमारे गाउं में गंदगी फाइली हुई है तो देखिए पत्र इस प्रकार से हम किस प्रकार से लिखेंगे देखिए यहाँ पर तो पत्र लेखर हम लोग यहाँ से सुरू करते हैं सबसे पहले पत्र लिखते समय आपको लिखना होता है बच्चों सेवा में ठीक है तो यहाँ पर आप लोग लिखे सेवा में ठीक है सेवा में अब जैसे आपको किसको पत्र लिखना है आपके नगर या कस्बे में जो है गंदगी फाइली हुई है तो गंदगी के लिए बच् अगर आप किसी अन्य काम से लिखना चाहते हैं तो आप लोग इसी प्रकार से लिखेगा देखिए अब यहां पर आपको लिखना है पता ठीक है जैसे मालेजी आप कहां के हैं नगर निगम नगर निगम तो यहां पर अधिकारी कर लिजिए ठीक है नगर निगम जैसे मालेजी आप बरेली के हैं ठीक है तो बरेली आप लोग यहां पर लिख दीजिए अब आप अगर गोरखपूर या फिर लखनौ के हैं तो आप लोग इसको भी लिख सकते हैं ठीक है तो देखिए सबसे पहले आ यहां पर बिसे लिखना है ठीक है बिसे आप कि इस बिसे पर पत्र लिखना चाहते हैं तो आपकी समस्या क्या है बच्चों तो देखिए समस्या जैसे आप यहां पर आप लिख रहे हैं कि गंदगी फाइली हुई है तो गंदगी से बच्चों माल लीजिए कि आपको मच्छर मच्छों का बढ़ता हुआ परकोब हुआ परकोब ठीक है यानि कि आप मच्छर से परेशान है उनका परकोब आप पर है और मच्छर आपको बहुत ज्यादा डिस्ट्रब कर रहे हैं तो आपको इस बिसे पर पत्र लिखना है स्वास्थ अधिकारी को कि हमारे यहां गंदगी फाइली हुई है मच्छडो का परकोब बढ़ रहा है ठीक है तो देखिए अब यह आपका इतना पहले हेडिंग में लिखना है अब आपको क्या लिखना है बच्चों यहां पर आपको लिखना है महोदय ठीक है तो आप लिख दिए महोदय अब आपको लगाना है बच्चो चुके हैं ठीक है अब स्टूडेंट आपको आगे जो लिखना आए वहां पर आप यहां पर अपनी जो आपके पास प्राबलम है उसको लिखते जाए जैसे मैं आपको सूचित करना चाहता हूं कि मैं आपको आपको ऐसे जो है बच्चों सभी को लिखते हुए चले जाना है जैसे आपको ऐसे लिखते हुए जो आपकी समस्या है उसको यहां पर लिख देना है डिस्क्राइब कर देना है कि आपकी समस्या क्या है ठीक है तो इस प्रकार से आप लोग लिख दीजिएगा सभी को अब दे इतना तो आपका हो चुका है अब आपको लिखने के बाद अपनी समस्या यहां पर आपको क्या लिखना है साहिर्दे धन्यवाद शाहिर्दे धन्यवाद जो आपकी समस्या है बच्चों उसको आपको बड़े बड़ा लिखना है डिस्क्राइब करना है कि यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करना है उन सभी को अब देखे यहाँ पर डैट डाल सकते हैं अगर आप श्टुडेंट से तो डैट डालने की यहाँ पर आप लोग लिखे बच्चों भावदिये अब भावदिये लिखने के बाद बच्चों क्या कीजिए यहाँ पर नाम लिखना है कि मैं कौन हूं ठीक है आप लोग का खागा लिख सकते हैं तो यहाँ पर नाम लिख दिया गया अब यहाँ पर अपना पता लिखना है ठीक है यहां पर अपना पता लिखना जैसे हम यहां पर कुछ लिख देते हैं जो आपका पता है वो आप लिखेगा जैसे हम लिख देते हैं मालीजे मंत्री मुहला ठीक है सुधार समिती ठीक है सुधार समीत सुभाष नगर आप यहां के हैं उसको भी लिख डिस्क्राइब कर सकते हैं तो देखी बच्चों इस तरह से आपको लिखना है एक पत्र ठीक है कैसे आप लोग लिखेंगे सुरू से लेकर अंतर तक आप लोग देख सकते हैं पत्र लेखन में सेवा में स्वास्त अधिकारी नगर निगम बरेली बिसे आपका क्या है किस बिसे पर आप पत्र लिखना चाहते हैं मच्छों का बढ़ता हुआ अपर को अब महोदे मैं आपको शूचित करना चाहता हूँ कि मेरे यहां यहां पर कि लिख दीजिए अपकी लिखने के बाद आप कुछ भी लिख सकते हैं कि मैं सुभास नगर छेतर का निवासी हूं पूरे सुभास नगर में आज कल मच्छों का भैंकर आतंक चाया हुआ है ठीक है जिससे घर घर में मलेरिया फाइला हुआ है तो आप लोग इस प्रकार से डिस्क्राइब कर सकते हैं अपने प्रॉब्लम को अब यहां पर आपको लिखना साहिर धने बाद पत्र लिखने के बाद फिर दिनांक डालना है भाव दिए ठीक है अपना नाम और अपना प लिखना है ठीक है और अगर आप किसी और कारे से लिख रहे हैं तो भी लिख सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही आप लोग अच्छे से पत लिखना सीख गये हूंगे मेरी आसा है